हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को रमज़ान मुबारक। आज मैं आपसे बात कर रही हूँ एक सिंपल सा थ्री स्टेप फेशियल मास्क जो कि आपके चेहरे पर किसी भी तरह की प्रॉब्लम्स, डार्कनेस, ब्लेमिशेस, डिस्कलरेशन या अनइवन स्किन टोन है तो आप इसे फिक्स कर सकते हैं। आपका जो भी स्किन क्वालिटी है उसे आप इवन और फिक्स कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं इस मास्क को कैसे बनाते हैं।
सबसे पहले रागी का एक बेस बनाना है। इसके लिए रागी लेना है, जिसे हिंदी में मंडुआ भी कहते हैं। ये मस्टर्ड सीड्स या फिर राई के दाने जैसा दिखता है, एक छोटा-छोटा दाना होता है, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है। जी हाँ, ये एक थोड़ा लेंथी प्रोसेस है। अब रागी को रात को पानी में फूलने के लिए डाल देना है। मैंने यहाँ हाफ कप रागी लिया है और फिर सुबह इसे मिक्सी में डालकर थोड़ा पानी डालकर अच्छे से पीस लेना है, महीन पीस लेंगे। और जब ये ग्राइंड हो जाए तो इसे एक कॉटन के कपड़े से छान लेना है। कॉटन का कपड़ा थोड़ा मोटा होना चाहिए। एक बार छाना, दूसरी बार छाना और थोड़ा पानी और डाल डाल कर इसे हम अच्छे से निचोड़ कर हाथों से मल मल कर इसका पूरा पानी निकाल लेंगे। आप देखेंगे एक क्लाउडी सा मटमैला सा पानी मिल रहा है। हम इसे तब तक छानेंगे जब तक कि एक क्लियर पानी ना मिल जाए, क्लीन पानी ना मिल जाए। आ, मतलब इसमें रागी का कोई भी पार्टिकल्स नहीं होना चाहिए। अब जो क्लियर पानी मिला है इसे पैन में रखकर मीडियम फ्लेम में रखकर इसे पका लेना है। और ये पकने के बाद कुछ ऐसा गाढ़ा सा एक रागी बेस मिलेगा। अब जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेना है। अब इसी से ही हम ragifacial स्टार्ट करेंगे। ये एक थ्री स्टेप फेशियल मास्क है। तो फर्स्ट स्टेप में हम एक क्लिनसिंग करेंगे। ये जो रागी बेस मिला है इसमें थोड़ा सा कच्चा दूध डालकर मिक्स करना है और पूरे चेहरे में अच्छे से अप्लाई करना है। अपने हाथों से धीरे धीरे इसे सर्कुलर मोशन में लगाना है और पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है। अगर किसी को दूध एलर्जी है, मिल्क एलर्जी है तो हम इसका यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ रागी पेस्ट ही हम अपने चेहरे में लगाएंगे। अब सेकंड स्टेप स्क्रबिंग है। एक खाली बाउल लेना है, उसमें जो रागी बेस या पेस्ट मिला है उसमें से हाफ टी स्पून ले, रागी पेस्ट लेना है और हाफ टी स्पून कॉफ़ी पाउडर। मैंने यहाँ पैकेट वाले कॉफ़ी पाउडर का यूज़ किया है। आपके पास अगर ओरिजिनल कॉफ़ी पाउडर जो होता है वो है तो आप उसे भी ले सकते हैं। और हाफ टी स्पून रागी पाउडर लेना है। जी हाँ, आप इसे मिक्सी में पीस भी सकते हैं। राई के दानों को मिक्सी में डालकर अच्छे से पाउडर कर लेना है। तो हाफ टी स्पून रागी पाउडर लेना है और अब इसे अच्छे से घोल लेना है।
अब इसे पूरे चेहरे में, फेस में अच्छे से लगा लेना है और 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। रागी का जो पाउडर होता है वो थोड़ा खुरदुरा होता है, इसलिए थोड़ा अच्छे से धीरे से आप इसे स्क्रब करेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेशर दे के आप स्क्रब नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा पानी लगा के अच्छे से स्क्रब करेंगे। ये जो स्क्रब बनाया है इसे आप अपने हाथों और पैरों में भी लगा सकते हैं। आप देखेंगे, आप स्क्रब करते समय ही देखेंगे कि आपका जो स्किन है वो कितना सॉफ्ट और क्लीन हो गया है। अब 10 मिनट के बाद आपको पानी से थोड़ा चेहरा धो लेना है। अब थर्ड स्टेप हम फेशियल मास्क बनाने जा रहे हैं। इसके लिए मैंने इसमें एक चम्मच बेसन लिया है और जो रागी बेस पेस्ट बनाया था उसमें से भी हाफ चम्मच रागी पेस्ट लिया है। इस मास्क में ऐड करने के लिए हम गाजर का जूस लेंगे, फ्रेश कैरेट जूस लेंगे। एक कैरेट को मिक्सी में डालकर अच्छे से पेस्ट कर लेना है और उसका जूस निकाल लेना है और इन तीनों को मिक्स करके अच्छे से चेहरे में 15 मिनट्स के लिए छोड़ देना है। इस मास्क का एक मोटी लेयर हम अपने चेहरे पे लगाएंगे, मीन्स एक लेयर लगाने के बाद दूसरा लेयर ऐसे एक दो बार हम लगाएंगे। I am sure जब आप ये फेशियल स्टेप कर रही होंगी आप बहुत एंजॉय भी कर रही होंगी, क्योंकि फर्स्ट स्टेप के बाद सेकंड स्टेप के बाद आपका चेहरा एक ग्लोइंग स्टेज में आ चुका होगा। और 15 मिनट्स के बाद हम इसे अपने क्लीन पानी से हम अपना फेस क्लीन कर लेंगे। Please try, like and subscribe.